मंजिल पे जिन्हें जाना है तूफानों से डरा नहीं करते, तूफानों से जो डरे मंजिल कभी पाया नहीं करते। जी हाँ, देश में ऐसे बहुत से लोग हैं जिनके हाथ नॉर्मल नहीं हैं। कोई पैर से ठीक से नहीं चल सकता तो कोई आंखों से नहीं देख सकता है। लेकिन इनमें से बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो अपनी कमजोरी को श्राप न समझकर जिंदगी से लड़कर नया कीर्तिमान अपने नाम कर रहे हैं। ऐसी ही बुलंदी की इबारत लिखने को तैयार हैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय में एमएड की पढ़ाई कर रहे तौशीफ आलम, जो हाथों से पूरी तरह से दिव्यांग हैं। बिहार के रहने वाले और इलाहाबाद विश्वविद्यालय के एमएड के छात्र तौशीफ आलम का कहना है कि जब मैं 10 साल का हुआ तो पहली बार स्कूल गया। पहले तो बहुत अजीब लगा, मैं यही सोचता था कि मेरे दोनों हाथ नॉर्मल नहीं हैं, मैं कैसे लिखूंगा। लेकिन माता-पिता के मोटिवेशन ने मुझे टूटने नहीं दिया। मैंने पहले पैर से लिखना शुरू किया, इसके बाद मैंने हाथों से लिखना शुरू कर दिया।
देखिए, इसमें माँ और पिता का बहुत बड़ा योगदान। माँ ने ये क्या कहते हैं, ये तैमूर लंग की कहानी सुनाई, चींटी और तैमूर लंग की कहानी कि चींटी जी सौ बार निन्यानवे पे हार के सौवां बार जीती, तो बेटा तुम्हें भी हो सकती है, तुम भी कर सकते हो, तुम तो किसी से अपने से कमजोर नहीं समझना।
आलम अपने जैसे लोगों को संदेश देना चाहते हैं कि वे लोग अपनी कमजोरी को ताकत बनाकर चलें तो सफलता उनके कदम चूमेगी। विकलांगता कोई श्राप नहीं है, बस नजरिया बदलकर आगे बढ़ें।
कि मैंने सब भाई बहन को पहले मैं बोलता हूँ वो अपने आप को एक कमजोर ना समझ। विकलांग संस्थान से जुड़ा हुआ हूँ तो उनमें देखता हूँ कि हिंदी के वो गैर नज़र से देखते हैं, जैसे वो होता है वो समाज पहले वो मुख्य धारा से सोच निकाले।
देखिए, हमारे साथ तौसीफ जी थे जिन्होंने बताया कि हैंडीकैप होना एक शराब नहीं है, बल्कि उसे आप अपनी एक उसे एक्सेप्ट करके लोगों के समाज के मुख्य धारा में जुड़ें और कहीं न कहीं देश के लिए और अपने ऊंचाइयों पे एक नया कीर्तिमान रचे।
एक मेरे सर है, मैं ये क्या करते हैं वो मेरे विकलांग।
etv bharat से सुमित यादव, प्रयागराज।